नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Infobeans Technologies लिमिटेड के बारे में। और Infobeans Technologies लिमिटेड का शेयर बहुत ही जल्द आपको एक हज़ार रुपये के ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। जी हाँ दोस्तों, एक सुपर हाई ग्रोथ वाला Multibagger share है और IT sector से रिलेटेड एक कंपनी है। तो इसके बारे में पूरा एनालिसिस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इसका बिजनेस मॉडल क्या है और क्या इस कंपनी में अभी इन्वेस्टमेंट करना सही रहेगा या नहीं, क्योंकि अभी छः सौ साठ रुपये के करीब में स्टॉक मार्केट में एक कंपनी ट्रेड कर रही है। लॉन्ग टर्म में एक हज़ार रुपये के लेवल क्रॉस कर पाएगी नहीं, तो इस पूरा डिटेल जो है इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। इस साल के रिटर्न को देखेंगे तो तकरीबन 50% का रिटर्न इस कंपनी ने पिछले सात महीनों के अंदर अंदर बना कर दिया है। वहीं थोड़ा लॉन्ग चलें और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न को देखें तो आपको पता होगा कि 5 मई 2017 को इसका share price तिरसठ रुपये बीस पैसे था और देखते ही देखते पाँच, तकरीबन पाँच साल कुछ महीनों के अंदर, मोटा मोटी आप बोल सकते हैं साढ़े पाँच साल के अंदर एक कंपनी ने तकरीबन 944% का एक धमाकेदार रिटर्न दिया है। तो एक सुपर हाई ग्रोथ वाला Multibagger share है दोस्तों। और मार्केट में Multibagger shares किस तरह रिटर्न देते हैं ये आप सभी को पता है। और आप सभी लोगों की इच्छा होती है कि मुझे भी एक ऐसा Multibagger shares मिल जाए जो मेरे पैसे को तीन गुना चार गुना कर दे। तो दोस्तों, मैंने अपनी रिसर्च बेस के ऊपर एक टॉप 50 Multibagger stocks की लिस्ट तैयार की है, जिसमें अलग-अलग sector, chemical, steel, metal, pharma, bank, इन सबसे जो है मिलाकर 50 सुपर हाई ग्रोथ वाले Multibagger shares की लिस्ट तैयार की है। यदि आपको एक टॉप 50 Multibagger स्टॉक की लिस्ट चाहिए तो आप व्हाट्सएप के थ्रू जो है दिए गए नंबर पर हाई 50 Multibagger टाइप करके सेंड करेंगे तो आप, आपको व्हाट्सएप के थ्रू जो है ये 50 Multibagger shares की लिस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। बात करें कंपनी की तो Infobeans Technologies लिमिटेड जो है एक IT sector की कंपनी है और इसका बेसिक बिजनेस मॉडल है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और सॉफ्टवेयर सर्विसेज से। लेकिन इसके कुछ अलग-अलग फीचर्स हैं जो इस कंपनी को यूनिक बनाते हैं। एक कंपनी जो है आ, डिजिटल टेक्नोलॉजी में काम करती है और transform traditional and non digital business process, यानी जो नॉन डिजिटल बिजनेस है उसको जो है डिजिटलाइजेशन करने का जो है काम एक कंपनी कर रही है। और इसके अलावा product development and sustains modernisation, यानी जो पहले से जो बिजनेस अस्थिर है और फ्यूचर के दृष्टिकोण से कि फ्यूचर में किस प्रकार के प्रोडक्ट चाहिए उस पर ये कंपनी अभी काम कर रही है। इसके अलावा क्लाउड पर भी ये कंपनी काम कर रही है और आप सभी को पता है कि जितनी भी पोर्टल्स हैं, जितनी भी वेबसाइट हैं, वो जो है क्लाउड कंप्यूटिंग का इस्तेमाल कर रही हैं अपने डेटा को स्टोर करने के लिए। तो ये कंपनी क्लाउड कंप्यूटिंग पर भी काम कर रही है। इसके अलावा ऑटोमेशन, क्योंकि आने वाले टाइम में सारी चीज़ें जो है एआई बेस हो जाएंगी, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये कंपनी जो है अपने आप को ऑटोमेशन, रोबोटिक टेक्नोलॉजी में भी ढालने की कोशिश कर रही है। और इस कंपनी के कुछ पार्टनर्स हैं, दिग्गज पार्टनर्स हैं, जैसे कि सेल्स फोर्स, इसके अलावा यू आई पाथ और इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट गोल्ड सर्टिफाइड, इसके जो है पार्टनर्स हैं। तो कंपनी का फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छा है और आप सभी को पता है कि स्टॉक मार्केट में केमिकल और आईटी सेक्टर और बैंक सेक्टर ये ऐसे सेक्टर्स हैं जो आने वाले टाइम में इनकी डिमांड और रहेगी, क्योंकि केमिकल की डिमांड पहले भी थी, आज भी है और आने वाले टाइम में भी रहेगी। लेकिन दोस्तों, केवल मार्केट के सेंटीमेंट के हिसाब से और केवल भागते हुए शेयर्स और रिटर्न के हिसाब से हमें पैसा निवेश नहीं करना होता है। यदि हम लॉन्ग टर्म में या लॉन्ग टर्म के लिए पैसा निवेश करते हैं तो हमें कंपनी के फंडामेंटल के साथ साथ कंपनी की बैलेंस शीट को भी रीड करना होता है, क्योंकि बैलेंस शीट सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है और बैलेंस शीट में ही उस कंपनी की पूरी डिटेल छुपी होती है कि कंपनी का मार्केट कैपिटल कितना है, मार्केट इसके जो क्वार्टरली रिजल्ट्स कैसे हैं, ईयरली रिजल्ट्स कैसे हैं। तो सारी चीज़ें जो है इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे इस कंपनी के बारे में। मार्केट कैपिटल की बात करें तो 1599 करोड़ का इसका टोटल मार्केट कैप है। एक बेहद रिस्की कंपनी है, स्मॉल कैप की कंपनी है। आठ सौ पचहत्तर रुपये इसकी बावन वीक का हाई प्राइस है और तीन सौ अड़तीस रुपये इस कंपनी का बावन वीक का लो प्राइस है। इस कंपनी का फेस वैल्यू दस रुपये है और ये कंपनी अपने निवेशकों को डिविडेंड भी प्रोवाइड करती है और इसका जो डिविडेंड यील्ड है दोस्तों वो है zero point one five percent. पिछले कुछ सालों के सेल्स को आप ऑब्जर्व करने की कोशिश करें तो 2020 में एक सौ सत्तावन करोड़ रुपए का सेल्स हुआ था, जो 2021 में बढ़कर 180 करोड़ हो गया। वहीं 2022 में देखें तो 271 करोड़ और अभी कंपनी 316 करोड़ के नेट सेल्स में जो है ये कंपनी चल रही है। और प्रॉफिट देखें तो 2020 में 21 करोड़, उसके बाद 37 करोड़ और फिर 55 करोड़ और अभी 56 करोड़ के नेट प्रॉफिट में एक कंपनी चल रही है। तो आप प्रॉफिट और सेल्स को देखें तो जिस प्रकार कंपनी का सेल्स बढ़ रहा है उसी के हिसाब से कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ रहा है।
तो सेल्स और प्रॉफिट दोनों एक साथ बढ़ रहे हैं। लेकिन आप यहाँ पर चेक करेंगे टेन ईयर का डेटा तो आप पाएंगे कि 27 परसेंट के सी के साथ जो है इस कंपनी का सेल्स बढ़ रहा है। लेकिन टेन ईयर का डेटा आप चेक करेंगे कंपनी के प्रॉफिट को तो 38 परसेंट के कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट के साथ जो है इस कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है। और यही चीज़ें जो है इसके स्टॉक प्राइस सी में देखने को मिल रही है। फाइव ईयर का स्टॉक प्राइस सी देखें तो सिक्सटी परसेंट, थ्री ईयर का चेक करें तो वन ट्वेंटी थ्री परसेंट और वन ईयर का सिक्सटी सिक्स परसेंट। यानी हर पाँच सालों में एक कंपनी आपके पैसे को तीन गुना चार गुना करने की क्षमता रखती है, क्योंकि जिस प्रकार से कंपनी के फंडामेंटल्स हैं। और रिजर्व प्राइस की बात करें तो लगातार इसके पास रिजर्व प्राइस कंपनी के पास बढ़ रहा है और 208 करोड़ जो है कंपनी के पास रिजर्व प्राइस है। डेप्थ की बात करें तो मात्र 28 करोड़ रुपए का डेप्थ है, जो कि डेप्थ से 10 गुना जो है 10 गुना के करीब में कंपनी के पास रिजर्व प्राइस पड़ा हुआ है। और ये जो फाइनेंशियल ट्रेंड आप देख रहे हैं 2019 से लेकर 2022 तक के डेटा को चेक करें तो प्रॉफिट किस तरीके से ग्रोथ कर रहा है और सेल्स किस तरीके से ग्रोथ कर रहा है, ये सारी चीज़ें आपको इस कॉलम चार्ट में देखने को मिल जाएगी। तो काफ़ी सुंदर तरीके से जो है हर साल कंपनी ग्रोथ करती हुई नज़र आ रही है। और यहाँ पर एफआईआई ने भी अपनी एंट्री ले ली है और जून क्वार्टर रिजल्ट्स के बाद फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने भी अपनी होल्डिंग यहाँ पर बढ़ा दी है और 0.31 परसेंट का स्टेक जो है एफआईआई के पास है, यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के पास है। और उनको ही देख के यहाँ पर म्यूचुअल फंड्स यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। पहले उनका स्टेक इस कंपनी में 0.01 परसेंट था, जिसको बढ़ाकर इन्होंने 0.02 परसेंट कर दिया है। तो काफ़ी शानदार कंपनी है और आईटी सेक्टर की कंपनी है, एक सुपर हाई ग्रोथ वाला स्टॉक है। जब भी गिरावट में मिले आपको इस शेयर्स में निवेश करना चाहिए, लेकिन एक रिस्की कंपनी है मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से, तो इस बात को भी आपको ध्यान में रखना होगा। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए। नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।